Welcome to Garud institute of excellent education. पिछले वीडियो में हमने सीखा है synthetic डिवीज़न और linear division, उसके आज एग्जाम्पल्स करने जा रहे हैं। यानी आपका जो 3.3 है, जो आपका polynomials लेसन चालू है, उसका हम कंटिन्यूएशन करने जा रहे हैं। चलिए आइए देखिए, ये आपका पहला क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करना है। दोनों मेथड से सॉल्व करेंगे, सारा सॉल्व करने वाले पर अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो उसमें पूरे बेसिक्स मैंने कवर किए हैं, जाके ज़रूर देखना, बहुत बढ़िया वीडियो है। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा पूरे प्लेलिस्ट की, चेकआउट ज़रूर करना। देखो ये वाला क्वेश्चन है, आपको इसको synthetic में भी करना है और लीनियर में भी करना है। अपन synthetic में करेंगे पहले, उसके बाद लीनियर में करेंगे। देखो synthetic, synthetic <clears throat> division, synthetic division. अब synthetic डिवीज़न का क्या असली मतलब क्या है वो मैंने बता चुका हूँ, पर देखो synthetic डिवीज़न करते कैसे है। सबसे पहले इस जो आपको पॉलिनोमियल दिया है उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिया जाता है, स्टैंडर्ड फॉर्म में, स्टैंडर्ड फॉर्म। अब स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है, टू एम स्क्वायर। अब ये एम स्क्वायर है, फिर एम है, ये तो पहले से स्टैंडर्ड फॉर्म में। देखो क्योंकि स्टैंडर्ड फॉर्म में क्या होता है कि जो पावर होती है, जो वेरिएबल की पावर होती है वो एक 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 कम होती जाती है, बराबर। चलो देखो, ये देखो two m square, two m square minus three m minus three m plus ten. देखो ये तो पहले से अरेंज्ड है, एक पावर भी अरेंज्ड है असेंडिंग ऑर्डर में और लास्ट में कांस्टेंट भी है। उसके बाद कोएफिशिएंट फॉर्म लिया जाता है, कोएफिशिएंट फॉर्म, ये तरीका है सॉल्व करने का। अब कोएफिशिएंट फॉर्म में क्या होता है, जो वेरिएबल्स के कोएफिशिएंट्स है, यानी एम स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, टू है, उसके बाद एम का क्या है, माइनस थ्री है, और एक कांस्टेंट क्या है, प्लस टेन है। अब ये आ गए आपके पास कोएफिशिएंट्स। उसके बाद ये जो आपका डिवाइज़र होता है, जो डिवाइज़र होता है एम माइनस फाइव है यहाँ पर डिवाइज़र, तो एम माइनस फाइव को आपको ले लेना है, इक्वेट कर देना है ज़ीरो के साथ। उसके बाद एम को, एम को अकेला कर दो, यानी माइनस फाइव को शिफ्ट करेगा, शिफ्ट करोगे तो क्या होगा, प्लस फाइव, तो m is equals to five मिला। उसके बाद ये, ये दूसरा स्टेप है अपना। उसके बाद कुछ ऐसे इस तरीके से कुछ एक लाइन बना देना है। उसके बाद ये जो कोएफिशिएंट फॉर्म अपने को मिला था सब वहाँ यहाँ पर लिख दो, टू माइनस थ्री टेन, और ये जो प्लस फाइव मिला है वो यहाँ पर लिख दो, डिवाइज़र का, डिवाइज़र से जो मिला है। फिर ये जो प्लस टू है वो एज इट इज़ नीचे छाप दो टू। फिर ये फाइव और टू को मल्टीप्लाई, ऐसे ऐसे मल्टीप्लाई करके इधर इधर लिखते चलो, फाइव टू ज़ा टेन, प्लस टेन माइनस थ्री कितना होता है, plus eight, sorry plus seven, बराबर सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, लिख दिया थर्टी फाइव। फिर plus ten plus thirty five कितना आएगा, प्लस फोर्टी फाइव, तो ये जो 45 मिला है ये आपका रिमाइंडर है, रिमाइंडर है, मैं शॉर्ट में आर लिख रहा हूँ, आप समझ जाना। और ये जो 2 और 7 मिला है तो ये 7 तो एक कांस्टेंट नंबर होता है। उसके बाद ये जो 7 कांस्टेंट नंबर होता है उसके बाद प्लस लिखो, क्योंकि यहाँ पर प्लस प्लस सेवन है ना, तो प्लस सेवन लिखो और उसके बाद एक टू एम लिखो, क्योंकि पावर हमको बढ़ाते बढ़ाते चलना है। तो ये, ये जो हुआ, ये जो बना आपका, ये बना आपका कोएफिशिएंट, सॉरी क्वोशेंट। हम्म, फिर लास्ट में आपको एक और चीज़ बोला है क्वेश्चन में कि आपको, अ, वो dividend is equals to divisor into quotient form में लिखना है। D is equals to D naught, dividend is equals to divisor into quotient plus remainder, ये वाले फॉर्म में लिखना है। तो आपका डिविडेंड ये हो जाएगा, डिविडेंड ये हो जाएगा, अपन फाइनली एक ही साथ लिख देंगे जब लीनियर भी सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आ जाओ, लीनियर के लिए थोड़ा सा ज़्यादा स्पेस चाहिए रहता है इसलिए हम्म, लीनियर। अब लीनियर में देखो क्या होगा, linear division में आई होप आपने सॉल्व कर लिया होगा, एक बार प्रैक्टिस करो, बहुत इजी है वैसे तो। चलो सबसे पहले ये वाला जो पॉलिनोमियल है एज इट इज़ छाप दो, क्या हो जाएगा, two m square minus three m plus ten, ये हो गया। उसके बाद आपको डिवाइज़र का मल्टीप्लाई करना है इस पॉलिनोमियल में, जैसे मतलब कैसे करना है वो सीख लो। सबसे पहले ये जो एम रेस टू टू है उसको एक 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 पावर घटाते जाना है। देखो two m m square, m square का, एम स्क्वायर के नीचे कौन सा पावर होगा, एम रेस टू वन, तो two m raise to one और मल्टीप्लाई करना है एम माइनस फाइव से, एम माइनस फाइव से, और एम माइनस फाइव। अभी ये जो मल्टीप्लाई किया है ये असली में मल्टीप्लाई करना है आपको रफ में, तो क्या हो जाएगा two m into m minus five, तो कितना हो जाएगा plus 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 two one ज़ा two m into m m square plus minus minus five two ज़ा टेन एम। तो ये माइनस टेन, भाई अपने चाचा का मैथ्स तो है नहीं, बराबर कि नहीं, तो ये माइनस टेन अपना एक्स्ट्रा आया है, तो उसको बैलेंस करने के लिए प्लस टेन से, प्लस टेन ऐड कर दो यहाँ पर, तो प्लस टेन एम। उसके बाद जो बचा है वो लिख लो minus three m plus ten, okay. उसके बाद अब ये जो हो गया है ना आपका, ये जब भी मल्टीप्लाई करते हो ना आप डिवाइज़र से, तो उसको हाथ नहीं लगाना है लास्ट तरफ, वो वैसे ही रखना है। तो क्या हो जाएगा two m m minus five, फिर प्लस टेन एम और माइनस थ्री कितना हो जाएगा, प्लस बराबर प्लस सेवन एम और प्लस टेन, बराबर। अब ये, अब ये, ये तो, ये तो काम हो गया है अपना, ये तो मैं बोला ना आपको कि हाथ नहीं लगाना है, तो m minus five plus seven. अब एम रेस टू वन, फिर एम रेस टू ज़ीरो आता है, तो एम रेस टू ज़ीरो को ही लिखने की ज़रूरत नहीं, और फिर एम रेस टू ज़ीरो क्योंकि वन होता है, और ये यहाँ पर वापस एक डिवाइज़र से m minus five, बराबर एम माइनस फाइव। उसके बाद ये वापस मल्टीप्लाई कर दो बाजू में, seven into m minus five, seven into m minus five, तो seven m minus thirty five. Wait a second bro, चलो कंटिन्यू करते हैं, सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस गाइस। देखो यहाँ पर आ गए थे, अब ये मल्टीप्लाई करके अपने को माइनस थर्टी फाइव एक्स्ट्रा आ रहा है, बराबर, तो माइनस थर्टी फाइव को बैलेंस करने के लिए प्लस थर्टी फाइव और ये प्लस टेन तो था ही। अब ये जो है ऐसे सॉल्व कर लो, two m m minus five plus seven m minus five plus forty five. अब देखो क्वेश्चन हो गया है सॉल्व। अब जो जो डिवाइज़र के साथ जो जो टर्म्स है वो आपके क्वेश्चन बन जाएंगे। देखो इकट्ठा कर लो उसको, टू एम प्लस सेवन ये बन गया आपका बराबर क्वेश्चन, और जो लास्ट में बचता है प्लस फोर्टी फाइव ये बन गया आपका रिमाइंडर। अब मैं क्या बोल रहा था, dividend is equals to divisor into quotient plus remainder, ये एक फॉर्म होता है, मैंने पिछले वीडियो में सिखाया है, जाके ज़रूर देखना। तो डिविडेंड, आपका डिविडेंड जो है जिसको डिवाइड करना है वो डिविडेंड होता है, तो क्या हो जाता है two m square minus three m plus ten minus three m plus ten is equals to divisor, divisor यानी जिसके, जिसके साथ आप डिवाइड कर रहे हो, यानी m minus five into quotient. अब क्वोशेंट कौन सा है जो अपने को ये मिला है, two m, uh, two m plus seven into two m plus seven, बराबर क्वोशेंट प्लस रिमाइंडर। अब रिमाइंडर क्या है आपका फोर्टी फाइव। चाहे तो क्रॉस चेक कर लो, देखो देखो क्रॉस चेक कर लो, यहाँ पर देखो question two m plus seven है, यहाँ पर भी question two m plus seven मिला है। उसके बाद रिमाइंडर देखो यहाँ पर फोर्टी फाइव मिला है, यहाँ पर भी देखो फोर्टी फाइव मिला है। चेकआउट गाइस, चलो कॉपी कर लो। चलो सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन अभी देखो आपके बोर्ड पर है। अब इसमें भी भाई synthetic लीनियर दोनों सॉल्व करना है। Synthetic यहाँ पर करेंगे और लीनियर वो साइड। Synthetic division, हम्म, अब तक तो समझ गए रहोगे। Synthetic division स्टार्ट करना है तो सबसे पहले स्टैंडर्ड फॉर्म, तो स्टैंडर्ड फॉर्म ला दो। स्टैंडर्ड फॉर्म। अब स्टैंडर्ड फॉर्म, स्टैंडर्ड फॉर्म देखो क्या करना है, two x raise to four है, चलो एक्स रेस टू फोर, उसके बाद एक्स रेस टू थ्री वाला टर्म हाँ यहाँ पर है, तो plus two x raise to three, उसके बाद प्लस थ्री एक्स स्क्वायर है, प्लस थ्री एक्स स्क्वायर, फिर रेस टू वन भी है, प्लस फोर एक्स, अगर नहीं रहेगा तो अपन ज़ीरो करके ज़ीरो से मल्टीप्लाई करके डालेंगे उसको, plus five, plus five, okay चलो हो गया, स्टैंडर्ड फॉर्म हो गया। अब coefficient form, F F I coefficient form. अब कोएफिशिएंट फॉर्म क्या है, सिंपली आपको कोएफिशिएंट लिख लेना है। देखो कोएफिशिएंट क्या होते हैं, जो वेरिएबल्स के नंबर्स है, वेरिएबल्स के सामने वाले numbers, x raise to four कुछ नहीं है मतलब वन है, फिर टू है, उसके बाद थ्री है, उसके बाद फोर है, उसके बाद फाइव है, बराबर। अब अब क्या करना है, जो डिवाइज़र है आप, सॉरी हाँ बराबर, जो डिवाइज़र है आपका एक्स प्लस टू, उसको लिख लो, इक्वेट कर दो ज़ीरो के साथ, बराबर। तो एक्स इज इक्वल्स टू क्या मिल जाएगा, माइनस टू। अभी इस बार माइनस टू के साथ डील करना है अपने को, तो माइनस टू के साथ डील करते हुए सबसे पहले तो एक बॉक्स बना लो, ये कुछ इस तरीके के लाइंस बना लो, कोएफिशिएंट्स लिख लो, कितने हो गए, one two three four five, wow, minus two, one as it is छाप दो नीचे, मल्टीप्लाई करके यहाँ पर लिख दो, one into minus two minus two, minus two plus two zero, zero into minus two zero, three plus zero three, three into minus two minus six, minus six plus four minus two, minus two into minus two plus four, five plus four nine, जो ये नाइन है वो है रिमाइंडर, बराबर। अब माइनस टू है तो माइनस टू का एज इट इज़ लिख दो, बराबर। प्लस थ्री है, अब प्लस थ्री के साथ, प्लस थ्री के साथ अपना क्वेश्चन एक्स में था तो एक्स डाल दो, फिर ये ज़ीरो है तो कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है वैसे, पर लिख दो फिर भी, तो ज़ीरो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, एक्स के बाद एक्स स्क्वायर, उसके बाद x cube plus x cube, बराबर। ये आपका क्या है, ये है कोएफिशिएंट, ये है, अरे सॉरी कोएफिशिएंट नहीं, बहुत गलती हो रही है आजकल मेरे से, है ना, क्वोशेंट है, क्वोशेंट, ओके। उसके बाद आ जाओ लीनियर पे, हम्म, अब लीनियर देखो, लीनियर मेथड, linear division मतलब क्या करना है, एज इट इज़ पॉलिनोमियल छाप दो, x raise to four plus two x cube plus three x square plus four x plus five. अब, अब जो डिवाइज़र है उसको पावर कम करते करते मल्टीप्लाई करते चलो। देखो एक्स रेस टू थ्री हो जाएगा, उसके बाद पावर को मल्टीप्लाई करना, सॉरी डिवाइज़र को मल्टीप्लाई करना है तो क्या हो जाएगा, एक्स प्लस टू हो जाएगा, बराबर, एक्स प्लस टू। अब इसको मल्टीप्लाई करो सही में, यहाँ पर देखो एक्स क्यूब है, एक्स क्यूब और एक्स प्लस टू है, एक्स क्यूब और एक्स प्लस टू है, तो क्या हो जाएगा, x raise to four plus two x cube हो जाएगा। एक्स रेस टू फोर तो है भाई क्वेश्चन में, टू एक्स क्यूब है ही नहीं, प्लस टू एक्स क्यूब, उसको बैलेंस करने के लिए minus two x cube, minus two x cube, बराबर, माइनस टू एक्स क्यूब। उसके बाद माइनस टू एक्स क्यूब के साथ देखो माइनस टू एक्स क्यूब बाकी का लिख लो, plus two x cube plus two x cube plus three x square plus four x plus five हो गया। अब ये जो है मैंने क्या बोला, जिसके साथ डिवाइज़र लग जाएगा उसको हाथ नहीं लगाना है लास्ट तक, तो ये लिख लो as it is x cube x plus two. अब minus two x cube plus two x cube, बढ़िया कैंसिल हो गया, ये बाकी का लिख लो प्लस थ्री एक्स क्या है square plus four x plus five, बराबर। अब ये वापस हाथ नहीं लगाना है, x cube x plus two plus, अब थ्री एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा, थ्री एक्स एक पावर कम। उसके बाद मल्टीप्लाई करना है एक्स प्लस टू को, बराबर, एक्स प्लस टू को मल्टीप्लाई करना है। अब असली में मल्टीप्लाई करो, देखो three x into x plus x plus two है, तो three x square plus six x हो जाएगा, सिक्स एक्स। अब बैलेंस करना है सिक्स एक्स को, क्या करेगा, minus six x, minus six x balance करेगा ना भाई। देखो माइनस सिक्स एक्स, फिर बचा हुआ लिख लो plus four x plus five. ये थोड़ा लेंदी मेथड है पर आ, आपको करना पड़ेगा। क्या है कि एग्जाम में ये ज़्यादा मार्क्स के लिए पूछता है, ये थोड़ा कम पूछता है, ये ज़्यादा पूछते हैं। तो x cube x plus two plus three x x plus two, जिसके साथ एक्स प्लस टू जुड़ गया हाथ नहीं लगाना लास्ट तक। अब माइनस सिक्स प्लस फोर क्या हो जाएगा, माइनस टू एक्स हो जाएगा, फिर प्लस फाइव, बराबर। अब वापस छाप दो, x cube x plus two plus three x x plus two, okay. अब माइनस टू बराबर ले लो, एक्स प्लस टू वापस मल्टीप्लाई करना है, देखो यहाँ पर क्या किया है, एक्स रेस टू वन है तो एक्स रेस टू वन के बाद कौन सा नीचला निचला पावर आएगा, x raise to zero. X raise to zero क्या होता है, वन होता है, तो लिखने की कोई ज़रूरत नहीं, तो एक्स प्लस टू लिख दिया। अब ये मल्टीप्लाई कर दो, देखो साइन भी है, हाँ, ध्यान रखना। अभी यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ मैं, minus two x plus two, तो minus plus minus two x minus plus minus two two ज़ा फोर, बराबर माइनस फोर आया। माइनस फोर को बैलेंस करने के लिए प्लस फोर चाहिए अपने को, और प्लस फाइव तो पहले से है। अब x cube x plus two plus three x x plus two plus two sorry minus two minus two x plus two और प्लस नाइन हो गया। अब जिसके जिसके साथ डिवाइज़र है वो आपका कोई क्वोशेंट बन जाएगा, यानी x cube plus three x फिर माइनस टू, ये बन जाएगा coefficient, sorry quotient, quotient, quotient. और ये जो है लास्ट में जो बचा है नाइन, ये बन जाएगा रिमाइंडर। अब वही dividend is equals to divisor into quotient plus remainder वाले फॉर्म में लिखना है। तो डिविडेंड, डिविडेंड क्या है अपना, ये है x raise to four, x raise to four plus two x plus two x cube plus three x square plus two x cube plus three x square, फिर plus four x plus five plus four x plus five, बराबर। उसके बाद इज इक्वल टू, ये एक अलग बॉक्स में लिख दो कि अपन ने किया था भाई, is equals to divisor, divisor क्या है, एक्स प्लस टू है, तो x plus two into quotient, quotient फिर जो मिला है x cube plus three x minus two plus remainder, remainder क्या है नाइन। अब थोड़ा ध्यान दो, देखो यहाँ पर अपने को ज़ीरो ज़ीरो एक्स स्क्वायर मिला था तो उसको अपन नेगलेक्ट कर सकते हैं क्योंकि ज़ीरो इंटू एनीथिंग ज़ीरो हो सकता है। तो अपना फाइनल यहाँ पर, यहाँ पर फाइनल क्या बन सकता है, यहाँ पर अगर ज़ीरो को छोड़ दिया तो फाइनल क्या बन सकता है, x cube plus three x minus two, as it is बन रहा है। अब बन गया सेम, देखो क्वेश्चन, उसके बाद रिमाइंडर तो है ही सेम, देखो देखो समझ में आ गया था, देखो ओके, आई होप कॉपी कर लिया होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चालू करते हैं। देखो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन बोर्ड पे है। अब सबसे पहले तो अपन synthetic as usual, synthetic करने के लिए अपने को स्टैंडर्ड फॉर्म चाहिए। स्टैंडर्ड फॉर्म देखो अपने को लाना पड़ेगा, इसमें है नहीं, तो क्या आएगा स्टैंडर्ड फॉर्म देखो, y cube plus zero y square plus zero y और plus two hundred and plus की minus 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 two one six, okay आ गया। अब कोएफिशिएंट क्या आएगा देखो, one zero zero और माइनस टू वन सिक्स। कोई डरने वाली बात नहीं है टू वन सिक्स देख के। देखो y माइनस सिक्स, अब y माइनस सिक्स को क्या करना है अपने को, इक्वेट कर देना है ज़ीरो के साथ। अब y is equals to क्या आ जाएगा, प्लस सिक्स हो जाएगा, बराबर, y is equals to plus six हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर ले लिया कुछ इस तरीके से डिवीज़न करने के लिए। अब कोएफिशिएंट लिख दो भाई, one zero zero two one six minus two one six, six यहाँ पर लिख दो, वन को नीचे छाप दो। अब सिक्स वन ज़ा six plus zero plus six six, six six ज़ा thirty six, thirty six plus zero thirty six, thirty six six ज़ा टू वन सिक्स आता है, plus two one six minus two one six zero, ये जो ज़ीरो आया ये है रिमाइंडर। बहुत सिंपल सम है। देखो थर्टी सिक्स ये एक कांस्टेंट रहता है, फिर प्लस है, प्लस थर्टी सिक्स है, फिर प्लस सिक्स है, सिक्स के साथ क्या आएगा, देखो y के फॉर्म में क्वेश्चन है तो y आएगा, फिर वाई स्क्वायर, देखा ये हो गया आपका क्वोशेंट। कितना सिंपल, इतना सिंपल। देखो अभी लीनियर में देखो, आओ लीनियर में क्या होगा, देखो वही लिख दो y cube minus two one six, बराबर कि नहीं। अब y क्यूब को एक स्टेप कम, एक पावर कम कर दो, वाई स्क्वायर, उसके साथ मल्टीप्लाई करना है अपने को y minus six, y minus six, y minus six. देखो अभी इसको मल्टीप्लाई करो, देखो क्या आएगा, y square into y minus six, y cube minus six y square. Six y square है क्या, माइनस सिक्स वाई स्क्वायर, तो प्लस सिक्स वाई स्क्वायर से बैलेंस कर दो उसको, प्लस सिक्स वाई स्क्वायर हो गया, माइनस टू वन सिक्स तो है ही, बराबर। अब जो हो गया है उसको साइड में रखो, y square y square y minus six plus, अब सिक्स वाई स्क्वायर है तो सिक्स वाई कर दो उसको, सिक्स वाई और y minus y minus six से उसको वापस मल्टीप्लाई कर दो। अब देखो six y minus six y into, wait a second, sorry for the disturbance guys, very sorry. देखो वापस आ जाओ, वाई माइनस सिक्स वापस मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई करके क्या है, देखो मल्टीप्लाई कर रहे थे अपन six y into y minus six, तो six into six, six y into y क्या हो जाएगा, सिक्स वाई स्क्वायर हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स वाई हो जाएगा, thirty six y minus thirty six y, balance करो उसको प्लस थर्टी सिक्स वाई से, प्लस थर्टी सिक्स वाई और माइनस टू वन सिक्स तो है ही, हो गया। अब जिसके जिसके साथ वाई माइनस सिक्स है उसको वैसे ही लिख लो, y square y minus six plus six y y minus six, बराबर। फिर अब प्लस थर्टी सिक्स वाई है, thirty six y raise to one है, वाई रेस टू ज़ीरो हो जाएगा तो लिखने की कोई ज़रूरत नहीं, तो वाई माइनस सिक्स से उसको वापस मल्टीप्लाई करना है अभी। वेट अ सेकेंड, Very sorry guys, please कान पकड़ के माफ़ी मांगता हूँ, सॉरी। देखो minus thirty six y plus thirty six y balance कर दिया, वाई माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई करना है। अभी मल्टीप्लाई यहाँ पर नीचे कर देता हूँ मैं, क्या होएगा thirty six into y minus six क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स वाई, हाँ थर्टी सिक्स वाई और minus two one six, minus two one six आएगा, थर्टी सिक्स इंटू सिक्स, हाँ माइनस टू वन सिक्स आएगा। देखो माइनस टू वन सिक्स बराबर। अब ये माइनस टू वन सिक्स को बैलेंस करने के लिए क्या चाहिए, प्लस टू वन सिक्स चाहिए, तो plus two one six add कर दो और माइनस टू वन सिक्स तो है ही, ये तो कैंसिल हो रहा है वैसे भी। देखो y square y minus six plus six y y minus six plus thirty six y minus six और ये प्लस ज़ीरो बराबर। अब जिसके जिसके साथ वाई माइनस सिक्स है वो क्या बन जाता है, क्वेश्चन बन जाता है, तो लिख लो y square plus six y plus thirty six, ये बन गया क्वेश्चन, और जो लास्ट में बच जाता है वो क्या है, ये बन गया रिमाइंडर। अब dividend is equals to divisor into quotient plus remainder form में लिखना है। अब ये वाला मैं लास्ट क्वेश्चन, इसके बाद ये वाला फॉर्म आप ही लिखो क्योंकि सब देख के लिखना है ना। चलो डिविडेंड क्या हो जाएगा, y cube minus two one six is equals to divisor y minus six into quotient, quotient क्या है y square plus six y plus thirty six plus remainder, remainder क्या है ज़ीरो। देखो भाई रास आया क्या तुमको, देखो समझ में आया क्या, समझ में आ गया तो कमेंट करो, हमें भी अच्छा लगेगा कि हमारे वजह से भाई किसी से समझ रहा है किसी को। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पॉज करके वीडियो को ना सॉल्व ज़रूर करना एक बार, ट्राई तो करो भाई, ट्राई तो करो। देखो मैं तो करने वाला हूँ, देखो स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लेना है। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, two x raise to four, two x raise to four, उसके बाद raise to three plus three x raise to three, फिर रेस टू टू हो जाएगा। देखो यहाँ पर देखो थोड़ा ये खेल खेल खेला है आपके साथ, टू एक्स स्क्वायर आगे दिया है आपको, वो पीछे ले लेना है, प्लस फोर एक्स, फिर प्लस फोर एक्स और एक कांस्टेंट नहीं है तो प्लस ज़ीरो हो गया, समझ गए, प्लस फोर एक्स और ज़ीरो, टू एक्स स्क्वायर भी हो गया। ओके कोएफिशिएंट लिख लो, लिख लो अभी, two three minus two four और ज़ीरो हो गया कोएफिशिएंट भी। अब जो डिवाइज़र है उसको ले लो, उसको छाप लो, क्या है एक्स प्लस थ्री है, एक्स प्लस थ्री को इक्वेट करना है ज़ीरो के साथ, फिर एक्स इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा माइनस थ्री हो जाएगा, बराबर, x is equals to minus three हो जाएगा। अब वो x is equals to minus three अपने को क्या करना है, इसका डिवाइड करना है तो डिवाइड लगा दो एक, two three minus two four zero, बराबर, और ये माइनस थ्री का माइनस थ्री। अब टू लिख लो यहाँ पर, मल्टीप्लाई करो, minus six plus three minus six कितना हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा, minus three into minus three plus nine, plus nine minus two minus seven, बराबर ना, सॉरी प्लस सेवन क्या बराबर <laughs> हम्म, सेवन थ्री ज़ा twenty one, minus twenty one, minus twenty one और प्लस फोर कितना होता है, one two three four, seventeen, minus seventeen, minus seventeen और माइनस थ्री कितना हो जाएगा, सेवनटीन इंटू थ्री कितना होता है पता है ना आपको, ट्वेंटी वन, थ्री वन थ्री, फोर फाइव, फिफ्टी वन। तो देखो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो प्लस फिफ्टी वन आ जाएगा और फिफ्टी वन आपका हो जाएगा रिमाइंडर। अब माइनस सेवनटीन लिख लो ऐसे ही, बराबर, फिर प्लस सेवन है, प्लस सेवन के साथ क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा, माइनस थ्री है एक्स स्क्वायर आ जाएगा और टू है तो एक्स क्यूब आ जाएगा। ये समझ रहा है ना कैसे आ रहा है, ये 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 वाला, हम्म बराबर, एक्स फिर एक्स स्क्वायर फिर एक्स क्यूब, एक एक पावर बढ़ाते चलना है। और वहाँ पर लीनियर में आओ, लीनियर करते हैं, लीनियर क्या आ जाएगा, सबसे पहले लिख लो two x raise to four plus three x cube फिर minus two x square, standard form में लिख लो ज़्यादा आसानी पड़ेगी, प्लस फोर एक्स, बराबर। उसके बाद देखो एक्स रेस टू फोर है तो एक्स रेस टू क्यूब करना है उसको, तो two x raise to three उसको मल्टीप्लाई करना है एक्स प्लस थ्री के साथ, एक्स प्लस थ्री के साथ मल्टीप्लाई कर लो यहाँ पर, देखो क्या हो जाएगा, two x cube x plus three क्या हो जाएगा, plus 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 two x raise to four plus six x cube हो जाएगा, प्लस सिक्स एक्स क्यूब को बैलेंस करने के लिए minus six x cube, minus six x cube फिर प्लस थ्री एक्स स्क्वायर बराबर minus two x, two x square, ओ क्यूब है ना यहाँ पर, थ्री एक्स क्यूब है ना वो, ओके हम्म यहाँ पर क्यूब है, हाँ sorry, okay minus two x square और प्लस फोर एक्स बराबर। अब ये वाला तो हो गया भाई, ये, ये ख़त्म हो गया इसका काम, two x cube x plus three ये हो गया ख़त्म। माइनस सिक्स एक्स क्यूब जो है माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर कर दो इसको और इसको मल्टीप्लाई कर दो उसके साथ एक्स प्लस टू के साथ, एक्स प्लस थ्री के साथ, देखो क्या आ जाएगा, माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर है बराबर, उसको मल्टीप्लाई किया है एक्स प्लस थ्री के साथ, तो minus plus minus six x cube minus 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 plus minus six three ज़ा एटीन एक्स स्क्वायर बराबर, एटीन एक्स स्क्वायर है। अब eighteen x square minus eighteen x square है तो प्लस एटीन एक्स स्क्वायर लगेगा उसको बैलेंस करने के लिए। अब एटीन एक्स स्क्वायर है प्लस थ्री एक्स स्क्वायर लिख लो भाई, प्लस थ्री एक्स स्क्वायर, ओ हो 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 ओ हो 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 wait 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 for a second guys देखो अपन ने यहाँ पर गड़बड़ कर दी है। देखो ज़रा सा देखो, ध्यान दो क्या हुआ है। देखो यहाँ पर एक्स क्यूब है, यहाँ पर एक्स क्यूब है, दोनों क्या है, सेम वेरिएबल है, तो उसको पहले सॉल्व तो करो। <laughs> माइनस थ्री हो जाएगा, माइनस थ्री एक्स क्यूब हो जाएगा, उसके बाद माइनस टू एक्स स्क्वायर, फिर प्लस फोर एक्स। ओके, अब, अब अगले स्टेप में होगा वो two x cube x plus three minus three x square, multiply करना है किसके साथ, एक्स प्लस थ्री के साथ, बराबर। अब देखो वो सब मल्टीप्लाई करने से अच्छा ना फर्स्ट वाला टर्म और ये लास्ट वाला टर्म भी मल्टीप्लाई कर दो, क्या हो जाएगा, minus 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 plus minus three three nine, nine x square हो जाएगा, माइनस नाइन एक्स स्क्वायर होगा, minus nine, minus nine x square को क्या हो जाएगा, चलो दिखाई देता हूँ क्या होएगा, देखो ध्यान से देखना, ओ blackish, okay, minus three x square, फिर एक्स प्लस थ्री को मल्टीप्लाई करना, तो minus plus minus three x cube हो जाएगा, माइनस नाइन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, बराबर, नाइन एक्स स्क्वायर हो जाएगा तो प्लस नाइन एक्स स्क्वायर डाल दो उधर, प्लस नाइन एक्स स्क्वायर, उसको बैलेंस करना है, समझ रहे हो, minus two x square plus four x, ये हो गया। उसके बाद जिसके जिसके साथ डिवाइजर है वापिस x plus three minus three x square x plus three plus, देखो nine x square minus two x square कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा, प्लस सेवन एक्स स्क्वायर, फिर प्लस फोर एक्स, बराबर। अब ये जितना है, जितना एक्स प्लस थ्री है लिख लो वापिस, two x cube x plus three minus three x square x plus three, फिर प्लस सेवन एक्स स्क्वायर है तो क्या हो जाएगा वो प्लस सेवन एक्स हो जाएगा, बराबर, प्लस सेवन एक्स हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है आपको, मल्टीप्लाई करना है एक्स प्लस, देखो यहाँ पर एक्स प्लस थ्री के साथ, एक्स प्लस थ्री के साथ, अब ये वाला मल्टीप्लाई मैं नीचे कर रहा हूँ, देख लो, seven x into x plus three, तो सेवन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा ट्वेंटी वन एक्स हो जाएगा। ट्वेंटी वन एक्स को बैलेंस करने के लिए क्या चाहिए, minus twenty one x plus four x तो है ही। अब two x cube x plus three minus three x square x plus three plus seven x x plus three, ये दोनों मिला के कितना हो जाएगा, माइनस कितना हो जाएगा, twenty one minus four, twenty one minus four seventeen हो जाएगा ना मेरे ख्याल से। हम्म, माइनस सेवेंटीन एक्स हो जाएगा, माइनस सेवेंटीन एक्स हो जाएगा। देखो हो गया माइनस सेवेंटीन एक्स। अब देखो माइनस सेवेंटीन एक्स है तो अगले स्टेप में उसको अब और छोटा करेंगे तो क्या हो जाएगा, two x cube x plus three minus three x square x plus three plus seven x x plus three और माइनस सेवेंटीन और x plus x plus three से मल्टीप्लाई करना है। तो माइनस सेवेंटीन को एक्स प्लस थ्री से मल्टीप्लाई करना है तो माइनस सेवेंटीन एक्स हो जाएगा, माइनस फिफ्टी वन हो जाएगा, माइनस सेवेंटीन, हाँ सेवेंटीन थ्री से fifty one, minus fifty one हो जाएगा। देखा, माइनस फिफ्टी वन को बैलेंस करने के लिए क्या चाहिए अपने को, प्लस फिफ्टी वन चाहिए। हो गया, देखो आ गया। अब जिसके जिसके साथ डिवाइज़र है, एज यूजुअल अपना रूल तो है, जिसके जिसके साथ डिवाइज़र है उसको एक साथ ला दो, एक साथ two x cube minus three x square plus seven x फिर माइनस सेवेंटीन। ओके, ये क्या हो जाएगा देखो, देखो टू एक्स क्यूब, देखो two x cube minus three x square plus seven, seven x plus seven x minus seventeen. Okay, question देखो सेम है, ये बन गया क्वेश्चन, और जो लास्ट में क्या बचा है प्लस फिफ्टी वन, वो क्या है आपका, वो है रिमाइंडर। अब dividend is equals to divisor into quotient plus remainder. Dividend ये है, ये वाला टर्म, डिवाइज़र ये है, क्वोशेंट ये है और रिमाइंडर ये है। लिख लोगे इतना? चलो मालूम है इतने तो स्कॉलर हो ही तुम। चलो कॉपी कर लो या स्क्रीनशॉट ले लो तो भी चलेगा। आज के लिए इतना काफ़ी है, पर बाकी के जो दो बचे हुए सम्स है वो जल्दी आएंगे। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना चैनल को, लाइक और शेयर तो ज़रूर करना प्लीज़, रिक्वेस्ट है हमारी। क्यों? क्योंकि आप ही हमारे सब कुछ हो, आप हो तो हम हैं, समझे? चलो बाय।